साथियों, बीते कुछ सब्ताम हैं, जीच तरह की खबरे आई हैं, वो भारत में इंडिस्ट्री और इन्वेस्टमेंट को लेकर अबुत पुर्व पॉजिटिविटी को दिखाती हैं। कुछ दिन पहले ही मेरी मुलाकात वाल मार्ट के सी यो से हुई, उन्होंने विश्वात जताया कि उनकी कंपनी अगले 3-4 वर्षों में ही भारत में 80,000 करोड रुपी के सामान का एक्सपोर्ट करने लगेगी। हमारे जो युवा लॉजिस्टिक्स और सप्लाइचेंज सेक्टर में काम करना चाहते हैं, यह इनके लिए बहुत बड़ी ख़बर है। सिस्को के CEO में ने भी अपनी भारत यात्रा के जहरान मुझे बताया कि वो भारत में बने 8,000 करोड रुपी के प्रोड़क्स के एक्सपोर्ट का लक्स लेकर चल रहे हैं। कुछ दिन पहले ही एपल के CEO भी भारत आये थे। भारत के उजवल भविश्य और खासकर मोबाइल मैनिफेकरिनिंग को लेकर वो भी बहुत विश्वास से भरे हुए थे। दुनिया के मज़ूर सेमिकंड़क्टर कमपनी NXP इसके टॉप एग्यूटिव भी हाली में मुझसे मिले हैं। वो भारत के सेमिकंड़क्टर एकोसिस्टिम के निर्माण और उसके सामर्थ को लेकर बहुत पोजिटिव हैं। फोसकोन ने भी भारत में अनेक प्रोजेक्ट में हजारों करोड रूपिय का निवेश शुरू कर दिया है। अगले एक सब्ता में दुनिया की बड़ी कमपनीयों के बहुत सारे CEO से फिर से एक बार मेंने मिलना होने वाला है। वे सभी भारत में निवेश के लिए जोश से भरे हुए हैं। ये सारी बाते ये सारे प्रयाद दरसाते हैं कि भारत में अलग-अलग सेक्टरस में कितनी तेजी से रोजगार के नए अवसर बन रहे हैं। साथियों, भारत के युवाओं के पास अलग-अलग सेक्टरस में काम करने की स्कील रहनी भहुत जरूरी है। इसके लिए देश में उच्च सिक्षा समस्थानों, कौशल विकास समस्थाना का भी युद्ध स्तरपन निर्माण हो रहा है। साल 2014 से 2022 के बीच हर साल एक नया IIT और एक नया IIM तयार हुआ है। पिछले नव वर्सों में आउसतन हर हपते एक युनिवर्सिटी और हर दिन एब्रीडे दो कॉलेज खोले गए हैं। हमारी सरकार आने से पहले देश में 720 के आसपास युनिवर्सिटी थी। अब इनकी संख्या बढ़कर ग्यारा सो से जादा हो गई है। साथ दसकों में देश में सिरफ साथ एम्स तयार किये गए थे। पिछले नव वर्षों में हम 15 नए एम्स बनाने की तरफ बड़े हैं। इन में से कई अस्पतालों ने अपनी सेवाए देनी भी शुरू कर दी है। 2014 तक पूरे देश में 400 से भी कम मेडिकल कॉलेज थे। आज इनकी संख्या लगबग 700 हो चुकी हैं। कॉलेज बढ़े तो स्वाभायक तोर पर सीटों की संख्या भी बढ़ी हैं। युवाओं के लिए उच्च सिख्षा की पढ़ाय के अवसर बढ़े हैं। साल 2014 से पहले हमारे देश में MBBS और MD की सीटे सिर्फ 80,000 के आसपास ही होती थी। अब देश में MBBS और MD की सीटे बढ़कर 1,70,000 से भी जादा हो गई हैं। साथियों किसी काम के लिए काउशल का विकास करने में हमारी ITIs ये भी महत्वपुर्ण भूमी का निभा रही हैं। बीते नव वर्षों में देश में लगवग हर रोज एवरी डे एक नई ITI का निर्माण किया गया है। आज देश की करीब 15,000 ITIs में देश की नई जरुरतों के मुताबिक नए कोर्से शुरू किये जा रहे हैं। PM कौशल विकास योजना के तहट अब तक सवा करोड से जादा युवाओं को स्क्रील ट्रेनिंग भी दी गई है। साथियो, सरकार के इन प्रयासों से कितने ही नए सेक्टर्स में रोजगार के नए आउसर बन रहे हैं। मैं आपको सिर्फ एक उधारन देना चाहता हूँ, EPFO का। अगर हम वर्थ 2018-19 के बाद के EPFO के नेट पेरोल के आंकडों को ही देखें। तो साड़े चार करोड से जादा लोगों को फॉर्मल जॉब्स मिली हैं। Employee Provident Fund Organization का जो पेरोल डेटा है, उसे साब पता चलता है कि भारत में फॉर्मल जॉब्स में निरंतर वृद्धी हो रही हैं। Formal Jobs में इस वृद्धी के साथ ही देश में स्वरोजगार के मौके भी लगातार बटर है। उंडिए यहां। कर दो भी लिए कि ढई ठार हिर्मल जॉब्स में स्वरोजगार के लिगिते इस रहता है